हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ TradinglabHindi चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है दोस्तों Candlestick का, और इस वीडियो को देखने के बाद आपके Candlestick के जो सारे डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे और इस एक वीडियो में ही आप Candlestick की पूरी नॉलेज ले सकते हैं। इतने सारे जो पैटर्न्स आप पढ़ते हैं, हज़ारों तरीके के आपको टू कैंडल के पैटर्न बताए जाते हैं, थ्री कैंडल के पैटर्न बताए जाते हैं, सिंगल कैंडल के पैटर्न बताए जाते हैं। वो सारे जो पैटर्न्स हैं उनका निचोड़ सिर्फ आपकी Candlestick को समझने के अंदर आता है। और अगर इस चीज़ को आप समझ लेते हैं कि Candlestick कैसे काम करती है, Candlestick के पीछे की साइकोलॉजी कैसी होती है, तो आपके लिए पिक करना बहुत आसान हो जाता है कि बायर ज़्यादा कंट्रोल में है या सेलर्स ज़्यादा कंट्रोल में है, कौन ज़्यादा कंट्रोल में है दोस्तों। आ, तो दोस्तों डायरेक्टली हम वीडियो शुरू करते हैं और यहाँ पे देखिए मैं आपके लिए इमेज निकाल के लेके आया हूँ बहुत ही बढ़िया, जो आपको Candlestick को समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी दोस्तों। तो दोस्तों ये आ, देखिए ये इमेज मैं थोड़ी सी जूम जूम इन कर देता हूँ और मैं आपको ये देखिए दिखाना चाहूँगा। देखिए जो छह तरह की कैंडल्स यहाँ पे बताई गई हैं दोस्तों, छह तरह की कैंडल्स हैं। सिंपल तरीके से इसको समझिए, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि जो सारी चीज़ें हैं वो कनेक्ट करके मैं आपको बताऊंगा, चार्ट पे भी दिखाऊंगा सारी चीज़ें। तो यहाँ पे देखिए मोस्ट बुलिश और मो लीस्ट बुलिश, उसके बाद मोस्ट बियरिश और लीस्ट बियरिश। इन चीज़ों देखिए इस चार्ट को आप जो है ना डायरेक्टली आप प्रिंट करके या फिर इसका स्क्रीनशॉट लेके आप जो है इसको मैं TELEGRAM चैनल पे भी पोस्ट कर दूंगा। इसको डायरेक्टली आप जो है ना कहीं पे लगा लीजिए अपने सामने। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको लगानी चाहिए अपने सामने नोटिस बोर्ड पे, जहां भी आप ट्रेडिंग करते हैं, जहां भी आपका ट्रेडिंग का टर्मिनल है, वहां पे आपको ये चीज़ें दिखती रहनी चाहिए। क्योंकि देखिए होता यह है कि जो चीज़ें आपको दिखती रहती हैं ना तो उस वो चीज़ें आपके दिमाग में बैठने लग जाती हैं। मार्केट बहुत बड़ा समुंदर है, मार्केट में आप जाइएगा तो बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी, हज़ारों चीज़ें एंडलेस हैं दोस्तों। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको सही मायने में एक जो है ना अपने पास रखनी चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बताया था चार्ट पैटर्न्स जो होता है उसका भी एक स्क्रीनशॉट मैंने दिया था। ऐसे ही ये कैंडल है, सारा निचोड़ इसके अंदर है। तो देखिए जो मोस्ट बुलिश कैंडल होती है वो ये पहली कैंडल होती है। इसके अंदर जो ओपनिंग प्राइस होता है वो आ, बिल्कुल जो है ना लोएस्ट प्राइस के पास होता है और जो इसका क्लोजिंग प्राइस होता है दोस्तों वो इसका हाईएस्ट के पास होता है। तो यहाँ पे ये कैंडल आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाती है। और उसके बाद दोस्तों जो इससे कम बुलिश होती है वो ये होती है। ये भी बुलिश है क्योंकि देखिए इसकी जो क्लोजिंग है वो हाई के बिल्कुल पास है, हाई के पास है। अगर आप देखेंगे क्लोजिंग बिल्कुल हाई के पास है, लेकिन यहाँ पे ये इतनी बुलिश नहीं है क्योंकि देखिए इसके यहाँ पे सेलर्स जो है वो नीचे लेके गए थे प्राइस को और बायर्स ऊपर ले आए और क्लोजिंग हाई के पास दी, तो यानी सेलर्स कहीं ना कहीं यहाँ पे एक्टिव हैं, लेकिन यहाँ पे तो कहीं भी सेलर्स एक्टिव नहीं है। तो ये वाली कैंडल स्टिक आपको कहाँ पे देखनी होती है, ये कहाँ पे, वो बाद में डिस्कस करेंगे, पहले इन सारी कैंडल स्टिक की साइकोलॉजी को समझ लीजिए। तो ये देखिए आ, ये जो ये जो थर्ड वाली कैंडलस्टिक आप देख रहे हैं, ये थर्ड वाली जो कैंडलस्टिक है दोस्तों, ये कहीं ना कहीं इनडिसीजन दिखा रही है कि ना सेलर्स कंट्रोल में है ना बायर्स कंट्रोल में है। तो यहाँ पे सेलर्स जो है नीचे की तरफ लेके गए थे, बायर्स ऊपर ले आए, बायर्स ऊपर की तरफ नीचे लेके गए, ऊपर की तरफ लेके गए, सेलर्स नीचे की तरफ ले आए। तो ये एक तीसरा वेरिएशन है कैंडलस्टिक का आ, जो आपको दिखा रहा है इनडिसीजन। लेकिन ये इनडिसीजन इतना नहीं है क्योंकि यहाँ पे भी बुलिशनेस है, बायर्स कंट्रोल में है, लेकिन इतना नहीं है कि ये फोर्थ वाली कैंडलस्टिक देखिए, फोर्थ वाली जो आप कैंडलस्टिक देख पा रहे होंगे, फोर्थ वाली कैंडलस्टिक में बहुत ज़्यादा इनडिसीजन है क्योंकि यहाँ पे इसकी रेंज जो है ये नैरो रेंज है बहुत ज़्यादा, और इसके अंदर विक ऊपर की तरफ बढ़ी है। इसका मतलब ये हुआ बायर्स ऊपर की तरफ बहुत ज़्यादा लेके गए, सेलर्स नीचे ले आए, सेलर्स और नीचे लेके गए, बायर्स ऊपर ले आए। तो कहीं ना कहीं बायर हावी नहीं है, सेलर हावी नहीं है, दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा इक्विलिब्रियम है। तीसरी फिफ्थ जो कैंडलस्टिक है दोस्तों वो दिखा रही है आपको कि ऊपर की तरफ अब विक आनी स्टार्ट हो गई है। अब आप समझ पा रहे होंगे मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूँ। यहाँ पे जो है ये नीचे की तरफ विक आ रही है, जब नीचे की तरफ विक आती है तो प्रेशर जो होता है वो दोस्तों ऊपर की तरफ होता है, ये आपको समझना पड़ेगा। और जैसे ही विक जो है ऊपर और नीचे की तरफ इक्वल होने लग जाती है तो प्रेशर जो है वो दोनों एंड पे, यानी ऊपर की तरफ प्रेशर और नीचे की तरफ प्रेशर बैलेंस में आने लगता है। जैसे रॉकेट जो है ऊपर जाने के लिए नीचे की तरफ वो जो है फ्लेम यानी या वो जो गैसेस छोड़ता है उससे वो थ्रस्ट बनता है ऊपर की तरफ जाने का। तो यहाँ पे वो थ्रस्ट जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा है ऊपर की तरफ जाने का। यहाँ पे ऊपर की तरफ विक है और नीचे की तरफ ये बॉडी है, इसका मतलब ये है कि प्रेशर जो है वो नीचे की तरफ है। लेकिन अगर आप कंपेयर करो लास्ट वाली इस कैंडल स्टिक से, तो यहाँ पे जो प्रेशर है दोस्तों, यहाँ पे प्रेशर बहुत ज़्यादा है क्योंकि इसकी रेंज बहुत छोटी है, क्योंकि इसकी क्लोजिंग जो है वो बिल्कुल लो के पास है, ओपन जहाँ हुआ था वहीं के पास है। यहाँ ओपन जो हुआ था क्लोजिंग मिडल के पास है, तो ये थोड़ी बुलिश है। और ये लास्ट वाली जो सिक्स्थ कैंडल है ये बहुत कम बुलिश है और ये सिग्निफाई कर रही है कि अगली वाली कैंडल आपको ये रेड देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों ये बुलिशनेस की कहानी है और सेम जो है आपको बियरिशनेस की भी कहानी यहाँ पे देखने को मिलेगी। बियरिशनेस में क्या होगा, बियरिशनेस में सबसे बियरिश ये होती है। अब इसके अंदर भी दोस्तों वेरिएशन होते हैं, इसके अंदर भी वेरिएशन होते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए मैं एक कैंडल ड्रॉ करता हूँ, ये वाली एक मैंने कैंडल ड्रॉ करी और ये मेरी रेड कलर की मैंने एक कैंडल ड्रॉ करी और यहाँ पे वेरिएशन ये है कि इसके अंदर यहाँ भी विक हो सकती है, यहाँ भी विक हो सकती है दोस्तों। तो ये आपको यहाँ पे ऊपर और नीचे थोड़ी सी विक यहाँ पे हो सकती है, तो ये कैंडल ऐसी भी हो सकती है रियल टाइम में। बिल्कुल ऐसी कैंडल जो मारूबोजू कैंडल अगर आपको मिल जाए तो वो सोने पे सुहागा होती है। और अगर बड़े टाइम फ्रेम में, छोटे टाइम फ्रेम में तो आपको मिलती रहती है, एक दो तीन मिनट का जो टाइम फ्रेम है, एक मिनट का, दो मिनट का, तीन मिनट का, इसमें तो मिलती रहती है। लेकिन अगर ये कैंडल आपको 15 मिनट, 30 मिनट या 60 मिनट में मिल जाती है तो ये आपको डायरेक्टली ये सिग्निफाई करती है कि प्रेशर जो है वो बहुत ज़्यादा बियरिश है। तो यहाँ पे ये सबसे ज़्यादा बियरिश कैंडल है। उसके बाद ये कम बेरिश है। कम बेरिश क्यों है दोस्तों? कम बेरिश इसलिए है क्योंकि यहाँ पे ऊपर की तरफ विक आ गई है और विक इतनी ज़्यादा जो है ना तेज नहीं है। ये देखिए ये बहुत ज़्यादा बेरिश है, ये बेरिश कम है। ये दिखा रही है कि सेलर्स यहाँ पे बायर्स एक्टिव थे, बायर्स ऊपर की तरफ इसको लेके गए, प्राइस नीचे की तरफ आया, क्लोजिंग लो के पास मिली, लेकिन यहाँ बायर्स कहीं ना कहीं एक्टिव हैं। तो इसके अंदर उतनी बेरिशनेस, उतना टोटली सेलर्स इसके अंदर एक्टिव नहीं है, कहीं ना कहीं इस दौरान बायर्स भी एक्टिव हुए थे। थर्ड जो कैंडलस्टिक है वो दोस्तों बिल्कुल सेम, देखिए वेरिएशन बिल्कुल सेम है। यहाँ पे इसका उल्टा हो जाता है, यहाँ पे ये ऊपर की तरफ लीस्ट बुलिश हो जाता है, यहाँ से बियरिश, फिर और कम बियरिश, उससे कम बियरिश ये हो गई, उससे भी कम बियरिश ये है। आप देखिए इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, आप डेली इसको ऑब्जर्व करेंगे चार्ट पे, तो धीरे धीरे आपको ये क्लैरिटी होने लगेगी कि कहाँ पे आपको इस कौन सी कैंडल को कहाँ पे देखना होता है। हर कैंडल का हर जगह सिग्निफिकेंस नहीं होता। सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो होता है दोस्तों कंटेक्स्ट। कंटेक्स्ट क्या होता है? कंटेक्स्ट ये होता है कि कहाँ पे मुझे, कहाँ पे मुझे कौन सी कैंडल को देखना है। हर कैंडल हर जगह सिग्निफिकेंट नहीं होती, ये चीज़ आप दिमाग से निकाल दीजिए कि कोई भी, मान लीजिए आप कोई भी कैंडल देख रहे हैं, आप ये वाली कैंडल देख रहे हैं, आप ये वाली कैंडल देख रहे हैं, कोई भी कैंडल देख रहे हैं, हर कैंडल हर जगह एक्टिव, हर जगह उसका सिग्निफिकेंस नहीं होता। तो यहाँ पे डायरेक्टली हम चलेंगे चार्ट पे और चार्ट पे हम देखने की कोशिश करेंगे। 15 मिनट का टाइम फ्रेम लेंगे और 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे हम आपको ऑब्जर्व करके दिखाएंगे चीज़ों को। बहुत बहुत ही आ, <clears throat> जो है ना सिंपल तरीके से चीज़ों को ऑब्जर्व करेंगे और सिंपल तरीके से देखिए सबसे पहली जो कैंडल बनी, 15 मिनट की बात कर रहा हूं मैं, 15 मिनट और, और भी जो है बिल्कुल स्टेबल। 15 मिनट नहीं तो आप 10 मिनट भी ले सकते हैं अगर आप चाहते हैं। और देखिए 10 से कम जाएंगे तो आपको नॉइज इतनी मिलेगी कि आप कुछ भी उसके अंदर ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगे। तो आपको पहली कैंडल कैसी मिली दोस्तों, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पहली कैंडल, आपकी पहली कैंडल यहाँ पे कैसी मिल रही है, पहली कैंडल आपको ये देखिए विक इसकी है, यहाँ पे बियरिशनेस है। देखिए इस कैंडल को आप किससे रिलेट कर सकते हैं, आ, आप इसको इससे रिलेट कर सकते हैं कि यहाँ पे बियरिश है लेकिन इतनी बियरिश नहीं है। देखिए यहाँ पे ये फिर नीचे आया, यहाँ पे हैमर बना, नीचे आया। ये देखिए ये कैंडल आप ऑब्जर्व करेंगे, अगर आप ये कैंडल ऑब्जर्व करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कितनी ज़्यादा बियरिशनेस यहाँ पे है। देखिए मैं अब दिखा देता हूँ आपको कौन सी कैंडल, ये देखिए ये वाली कैंडल, ये कैंडल ऑब्जर्व करेंगे तो ये कैंडल कहीं ना कहीं आपकी आ, जो है ना इस वाली कैंडल को सिग्निफाई कर रही है। इसके अंदर थोड़ी सी विक आ गई है नीचे की तरफ, अगर आप देखेंगे तो नीचे की तरफ, और जूम इन कर देते हैं इसको। और देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, एक सेकेंड रुकिएगा थोड़ा सा, ये देखिए यहाँ पे कहीं ना कहीं बस नीचे की तरफ विक आ गई है, तो ये सिग्निफाई कर रही है ये आपकी एंट्री कैंडल है। एंट्री कैंडल मतलब यहाँ से अगर आप एंटर करेंगे तो आपका जो है ना स्टॉप लॉस का हिट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्यों ज़्यादा नहीं है दोस्तों। यहाँ पे क्यों नहीं है आपके ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पे सेलर्स एक्टिव हैं और एक रेंज को ब्रेक कर रहा है ये, और यहाँ पे सेलर्स एक्टिव हैं आपके और ये एक रेंज को ब्रेक कर रहा है, और यहाँ से सेलर बायर्स को ऊपर ले जाने में बहुत ज़्यादा प्रेशर फील करना पड़ेगा। बायर्स आए फिर नीचे आए, फिर नीचे आए, फिर बायर्स आए, फिर नीचे आए, फिर सेलर्स नीचे आ गए। तो ये एक ऐसी कैंडल होती है दोस्तों जहाँ पे जो कि आपका बहुत बहुत ज़्यादा इन कैंडल्स पे अगर आप राइट समय पे एंट्री लेंगे तो आपको जो है ना बिल्कुल भी बिल्कुल भी आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं हो पाता 90% ऑफ द केस में, 80 टू 90%। देखिए मार्केट में 70, 60, 70% भी कोई चीज़ अगर चलती है तो वो बहुत अच्छी मानी जाती है, प्रोफेशनल कम्युनिटीज़ को जानती है। लेकिन अगर मैं उससे भी ज़्यादा आपको 80 टू 90% की बात कर रहा हूँ तो इस कैंडल को आपको रेंज ब्रेकआउट के आसपास देखना होता है। इस पे मैं डिटेल्ड वीडियो भी बनाऊंगा कि रेंज ब्रेकआउट पे आपकी कैंडल स्टिक कैसी होती है, उसमें हम एग्जाम्पल्स के साथ आपको समझाएंगे। लेकिन अभी के लिए आपको ये चीज़ दिमाग में रखनी है, ये आपकी कोई भी यहाँ पे एंट्री कैंडल नहीं थी। आप यहाँ अगर देखेंगे, आप यहाँ अगर देखेंगे पहली 10 मिनट की कैंडल तो ये नीचे आ रहा है, ठीक है, आप, आपका यहाँ पे तुक्का लग सकता है कि ये नीचे आ गया, बहुत बड़ा गैप अप था, नीचे आ गया। लेकिन ये यहाँ से जैसे ये हैमर टाइप कैंडल बनी तो यहाँ से ये रिवर्स भी हो सकता था, यहाँ से ये ऊपर की तरफ रिवर्स भी हो सकता था। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। तो आपके लिए जो एंट्री की कैंडल है, कब कहीं भी आप जाते हैं सपोर्ट या रेजिस्टेंस या कहीं भी सपोर्ट या रेजिस्टेंस का ब्रेकडाउन, ब्रेकआउट कहीं भी देखते हैं तो आपके लिए कौन सी कैंडल का सिग्निफिकेंस सबसे ज़्यादा है दोस्तों? आपके लिए पहले वाली कैंडल का सिग्निफिकेंस सबसे ज़्यादा है।
आप जो है ना कंफर्मेशन के लिए ये वाली कैंडल्स यूज़ कर सकते हैं। कंफर्मेशन के लिए ये वाली कैंडल भी आपकी चल सकती है, ये वाली कैंडल भी आपकी चल सकती है, रेजिस्टेंस पे ये वाली कैंडल चल सकती है। ये कैंडल तो रेजिस्टेंस पे बिल्कुल चलती हैं, ये सपोर्ट पे बहुत अच्छी चलती हैं जिसको कि हम पिन बार बोलते हैं। और ये वाली जो कैंडल है ये आपकी आ, जो है ना स्पेसिफिक पॉइंट्स, जैसे कि आप कोई भी पर्टिकुलर जो मानेंगे फिबोनाची, फिबोनाची एक टूल होता है दोस्तों, फिबोनाची लगा रहे हैं और <clears throat> Fibonacci लगाने के बाद आप कहीं ना कहीं देख रहे हैं कि फिबोनाची का कोई लेवल आ रहा है, ठीक है, कोई ना कोई आपका लेवल आ रहा है, तो आप फिबोनाची लगाने के बाद जो है ये वाली कैंडल्स को देख सकते हैं। देखिए ब्रेकआउट जब आता है, ब्रेकआउट देखिए यहाँ पे आपका ब्रेकआउट आया, क्लोजिंग आई, ठीक है, ये देखिए सिंपल सा मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे आपका ब्रेकआउट आया और एक सेकेंड दिखाएगा, ये देखिए आपका यहाँ पे ये ब्रेकआउट था और इसके ऊपर यहाँ पे कहीं ना कहीं क्लोजिंग मिली इसको इस बड़ी कैंडल पे, देखिए हाई के जो आसपास क्लोज हो रही है, तो ये आपकी कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत अच्छी एक कैंडल बन जाती है एंट्री की। स्टॉप लॉस आपका नीचे जा सकता है, उसके बाद रेंज में गया, लेकिन आपकी ये वाली भी बहुत अच्छी जो है एक ब्रेकआउट की कैंडल है जो कि एक रेंज को ब्रेकआउट कर रही है। तो रेंज ब्रेकआउट पे कैसी कैंडल्स देखते हैं? रेंज ब्रेकआउट पे हमेशा ऐसी कैंडल्स देखते हैं। सपोर्ट रेजिस्टेंस पे अगर सपोर्ट ले रहा है कोई स्टॉक तो सपोर्ट पे आपको ऐसी कैंडल ढूंढनी होती है। अगर कोई स्टॉक रेजिस्टेंस ले रहा है तो रेजिस्टेंस पे आपको ऐसी कैंडल ढूंढनी होती है कि रेजिस्टेंस लेके डबल टॉप फॉर्मेशन करके स्टॉक नीचे आएगा तो ये वाली कैंडल मेरी यहाँ पे बनेगी। और देखिए मैं आपको पिन बार भी दिखा देता हूँ, पिन बार पिन बार कैसे बनता है, पिन बार फॉर्मेशंस कैसे होते हैं दोस्तों। आ, पिन बार के फॉर्मेशंस देखिए कुछ ना कुछ, देखिए ये ये आप देखेंगे यहाँ पे, देखिए यहाँ पे आपका ये पिन बार बना, उसके बाद ये नीचे आया लेकिन इस पिन बार को ओबे नहीं किया, यहाँ पे एक पिन बार बना। तो अब जब भी ये Nifty बैंक यहाँ के इस लेवल के आसपास आएगा जिस लेवल को हम मार्क कर रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ी रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा दोस्तों, ये बहुत बड़ी आ, एक रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। और देखेंगे ये वाला, ये वाला लेवल, और इस, इस वाले लेवल पे आपको क्या ढूंढना है। देखिए इस वाले लेवल पे आपको वापस से एटलीस्ट 15 मिनट के टाइम फ्रेम में क्या देखना होता है, प्रोफेशनल ट्रेडर्स क्या देखते हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। प्रोफेशनल ट्रेडर्स दोस्तों यहाँ पे देखेंगे कि कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन कैसा हो रहा है। 15 या फिर 30 मिनट का टाइम फ्रेम आप लेंगे, बड़ा टाइम फ्रेम जिसमें कि आप समझ पाएंगे कि देखिए Nifty, Bank Nifty का अगर आप देखें तो काफ़ी देखिए डाउन ट्रेंड में आ रहा है, ये देखेंगे आप ये ट्रेंड लाइन, ये चैनल ये फॉलो कर रहा है, ठीक है। अगर ये वापस इस चैनल को तोड़ के ऊपर जाता है और इस लेवल पे आता है तो आप वापस यहाँ पे एक जो है ना ट्रेड ढूंढ सकते हैं, जो है ना रिवर्सल का ट्रेड। मान लीजिए ये यहाँ से, यहाँ से ऊपर की तरफ जाता है और ब्रेक यहाँ पर आता है तो यहाँ पे आपको कैंडल कैसी देखनी है दोस्तों? कैंडल्स हमेशा आपको ऐसी देखनी है जो मैंने आपको दिखाई ये फर्स्ट वाले फॉर्मेशन की। ये वाली कैंडल आपके लिए एक अलर्ट कैंडल के रूप में आ सकती है कि यहाँ पे अगर ये ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस लेगा और रेजिस्टेंस लेके ये ऊपर की तरफ ऐसी कैंडल बना रहा है जहाँ बड़ी विक है, इसका मतलब ये यहाँ से रिजेक्ट हो रहा है। रिजेक्शन के बाद जब बहुत बड़ा ये वाली कैंडल बनती है, फर्स्ट वाली, ये वाली कैंडल, फर्स्ट वाली कैंडल यहाँ अगर बन जाती है तो आपके लिए ये कंफर्म हो जाता है यहाँ पे जिसकी क्लोजिंग जो है वो बहुत लो के पास है, तो आपके लिए यहाँ पे Nifty में, Bank Nifty में मोमेंटम कंफर्म हो जाता है कि Bank Nifty में यहाँ से एटलीस्ट आपको 200-300 पॉइंट का मोमेंटम मिल जाता है। फिर आपको यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस कहीं देखनी होती है, जैसा कि आप यहाँ देख पाएंगे कि ये वाली, ये वाला नियरेस्ट लेवल है, तो यहाँ पे छत्तीस दो सौ पचपन से पैंतीस पाँच सौ, यानी आप, आपको यहाँ पे छह सौ सात सौ पॉइंट का मोमेंटम मिल सकता है। तो आप इस लेवल पे आने का Bank Nifty का वेट करेंगे और इन कैंडल स्टिक्स को फॉलो करेंगे। तो ये सिंपल सिंपल एनालिसिस के तरीके हैं, लेकिन कैंडल स्टिक आपको क्या बताता है वो पूरा देखिए, अलग से मैं इस कैंडल स्टिक को कहीं नहीं देखूंगा, मुझे कैंडल स्टिक देखनी होगी तो मैं किसी लेवल्स पे देखूंगा, लेवल्स पे देखूंगा। बहुत देखिए, बहुत डिटेल्ड वीडियो, बहुत डिटेल एडवांस कॉन्सेप्ट्स भी हो सकते हैं इस पे कि आप ट्रेंड ट्रेडिंग जब कर रहे हैं तो ट्रेंड ट्रेडिंग में कहाँ पे आप जो है इन कैंडल्स को ढूंढें। आप रिवर्सल ट्रेडिंग कर रहे हैं तो मैंने आपको बता दिया रिवर्सल ट्रेडिंग कर रहे हैं तो कहाँ पे आपको कौन सी कैंडल्स को देखना होता है। आप जो है Breakout trading कर रहे हैं तो ब्रेकआउट में कहाँ पे देखना होता है। देखिए अलग-अलग वीडियो में अलग-अलग चीज़ें आसान शब्दों में हम कवर करेंगे। इस वीडियो में मेरा मकसद आपको समझाने का सिर्फ और सिर्फ ये है कि आप ये वाले कैंडल स्टिक के चार्ट को अपने पास, देखिए मैं TELEGRAM पे भी पोस्ट कर दूंगा और आप खुद ऑब्जर्व कीजिए, खुद ऑब्जर्व कीजिए कोई लेवल्स आ रहे हैं, कोई ट्रेंड लाइन को ब्रेक हो रहा है, कहीं पे कुछ हो रहा है, फॉल्स ब्रेक हो रहा है, तो कौन सी कैंडल स्टिक ज़्यादा एक्टिव है। देखिए लर्निंग एंडलेस है। देखिए मैं आपसे जो चीज़ें शेयर कर रहा हूँ, मैं भी जो एक्सपीरियंस से अपना देख पा रहा हूँ वही चीज़ें मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ और मैं भी इन चीज़ों को अप्लाई करता हूँ, लर्न करता हूँ। तो मैं चाहूँगा आप भी इन चीज़ों को अप्लाई करें, लर्न करें, ताकि आप भी इन चीज़ों को सीखें। और इनको चार्ट पैटर्न्स के साथ और कंबाइन कैसे करते हैं वो देखिए बहुत एडवांस चीज़ें हो जाती हैं। आप सिंपल सिंपल इस कैंडल स्टिक को फॉलो कीजिए और ख़ुद अपने आप रिजल्ट्स देखिए। तीन तरह की जो ट्रेडिंग होती हैं, ब्रेकआउट हो गई, रिवर्सल हो गई और आपकी जो है रिवर्सल ट्रेडिंग हो गई, ब्रेकआउट हो गई और ट्रेंड ट्रेडिंग हो गई। ट्रेंड ट्रेडिंग में आप पुल बैक को, पुल बैक पे एंट्री लेते हो, ब्रेकआउट में आप किसी जो है रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट पे एंट्री लेते हो या सपोर्ट के ब्रेकडाउन पे एंट्री लेते हो। रिवर्सल में आप रिवर्सल ढूंढते हो, double top, double bottom, head and shoulders. तो यहाँ पे आपको इन कैंडल स्टिक के साथ कंबाइन करके एक स्टोरी फॉर्म करनी है, एक स्टोरी फॉर्म करनी है और ये देखना है कि कैंडल स्टिक आपको क्या बताना चाह रहे हैं।
ये चीज़ें आपको अप्लाई करनी पड़ेंगी। डेली दस चार्ट देखिए आज क्या हुआ और कैसे ये चीज़ें अप्लाई हो रही हैं। तो आशा करता हूँ आपको कुछ इससे कैंडल स्टिक का एक वो जो है एक मीनिंगफुल सीक्रेट्स पता लगे होंगे। दोस्तों यही सीक्रेट हैं, आप इतने सारे पैटर्न्स के पीछे भागेंगे, अच्छी बात है आप सीख रहे हैं, सीखें, लेकिन ये कैंडल स्टिक का सबसे बड़ा सीक्रेट ये है, ये छः कैंडल स्टिक्स ही हैं जिनके अंदर पूरी मार्केट बसाई हुई है। हर कैंडल स्टिक किसी ना किसी इन छः में से एक कैंडल के ऊपर, हर कैंडल कहीं ना कहीं इन इनके ऊपर अप्लाई होती है। इनकी साइकोलॉजी आप समझ लीजिए, कहाँ पे किसको देखना है ये चीज़ें बिल्कुल समझ लीजिए। बस इतना ही करना होता है आपको एनालिसिस करने के लिए। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो ज़रूर लाइक शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। Thank you दोस्तों।